Hello friends, welcome YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नए वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो होगी बहुत ही इंटरेस्टिंग शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूँ। आज की जो वीडियो होगी, यानी कि इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं 2024 के अंदर जितनी भी परमानेंट आपकी जो भर्तियां निकल कर आ रही है, ठीक है, जिनके प्रेजेंट में जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो चल रहे हैं 2024 के अंदर, उन सभी भर्तियों के बारे में आप सभी को यहाँ पर जानकारी दूंगा। काफी सारे कैंडिडेट मेरे पास कमेंट कर रहे थे, सर एक वीडियो बना दीजिए जिसके अंदर कंप्लीटली जो भर्तियां हैं उसकी जानकारी मिल जाए। तो इस वीडियो के अंदर सभी को जानकारी दूंगा। यहाँ पर जो टोटल पोस्ट आपको देखने को मिल जाएंगी इक्कीस हजार पांच सौ चौहत्तर के लगभग आपकी जो पोस्ट है वो आपकी रहने वाली है, ठीक है। यानी कि इक्कीस हजार पांच सौ चौहत्तर आपकी परमानेंट, कुछ पर दो वैकेंसियां कॉन्ट्रैक्ट है, बाकी सभी वैकेंसियां यहाँ पर जो परमानेंट आपकी होने वाली है। नर्सिंग ऑफिसर आपकी जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो बात करेंगे कंप्लीटली वन बाय वन जानकारी आप सभी को मैं देने वाला हूं कि कहाँ की पोस्ट है, कितनी लास्ट डेट है, सभी चीजों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक आप जरूर बने रहे। साथ ही साथ जो मेरे नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, ठीक है, जिससे उनको सारी चीजों के बारे में अच्छे से पता चल सके। तो यहाँ पर चर्चा करेंगे वैकेंसीज के बारे में, कंप्लीटली जो इन्फॉर्मेशन है वो आप सभी को यहाँ पर मैं प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। तो सबसे पहली जो सबसे बड़ी भर्ती है उसके बारे में NORCET- 6, ठीक है, इस चीज इसके बारे में आप सभी को पता ही होगा। NORCET- 6 यानी कि आपकी नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दी गई है, जिसके अंदर टोटल आपकी पोस्ट रहेंगी पैंतीस सौ के लगभग आपकी जो पोस्ट है वो आपको रहने वाली है। यानी कि NORCET- 6 के अंदर आपकी पैंतीस सौ के लगभग पोस्ट रहेंगी। लास्ट डेट इसकी इकतीस मार्च है, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग अभी प्रेजेंट में चालू है। तो जो कैंडिडेटों को नहीं पता है वो जाके अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है NORCET- 6 के लिए वो अप्लाई कर दे, क्योंकि इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो आपकी इकतीस मार्च यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है। उसके बाद में बात करेंगे डीएसएसबी के बारे में। डीएसएसबी की आप सभी को पता है परमानेंट पंद्रह सौ सात नर्सिंग ऑफिसर की यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको दी गई है। इसकी लास्ट डेट आपकी तेरह मार्च रहेगी, ठीक है, रात के बारह बजे तक, यानी कि तेरह मार्च रात के बारह बजे तक एप्लीकेशन फॉर्म भर जाएंगे, क्योंकि लास्ट डेट आज होने वाली है डीएसएसबी की। तो जो कैंडिडेट रह गए हैं वो भर सकते हैं। बाकी देख लीजिएगा यूपीयूएमएस की आपकी जो यहाँ पर देखने को मिलेगी, जिसके अंदर परमानेंट आपके नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट थी, पाँच सौ पैंतीस पोस्ट आपको यहाँ पर दी गई थी, ठीक है। तो ये तीन भर्तियां आपको पता चल ही गया होगा कि डीएसएसबी पंद्रह सौ सात पोस्ट है, यूपीपीएससी पाँच सौ पैंतीस पोस्ट है, NORCET- 6 के एप्लीकेशन फॉर्म अभी चल रहे हैं। इन दोनों की लास्ट डेट बहुत ही नजदीक है, यानी कि तेरह मार्च दोनों की लास्ट डेट है, ठीक है। उसके बाद में एक भर्ती और निकली थी, जिन कैंडिडेटों को नहीं पता है या जिन कैंडिडेटों ने नहीं देखा है एडवर्टाइजमेंट, उनको मैं बता दूं डीएसएसबी की एक भर्ती और निकली है, जिसके अंदर चौदह सौ निन्यानवे टोटल यहाँ पर पोस्ट है वो है डीएसएसबी की, जिसमें से यानी कि चौदह सौ निन्यानवे में से आपकी नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट है वो छियालीस पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। परमानेंट पोस्ट रहेंगी, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट पोस्ट नहीं रहेंगी। दो अप्रैल इसकी क्या है आपकी लास्ट डेट रहने वाली है, ठीक है, यानी कि दो अप्रैल क्या रहेगी आपकी जो डीएसएसबी की लास्ट डेट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में बात करें आरएमएल के बारे में, ठीक है तो आरएमएल का फुल नोटिफिकेशन आपको पता है, अभी रिलीज़ हुआ है हाल ही में, जिसकी जो टोटल आपकी पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगी, छह सौ पैंसठ आपकी क्या रहने वाली है, टोटल पोस्ट है वो आपकी यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है। परमानेंट आपकी जो पोस्ट रहेंगी, लास्ट डेट के बारे में डिस्कस करूँ तो इस चीज़ के बारे में आपको जानकारी दूँगा कि आरएमएल के जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो मार्च के तीसरे या चौथे जो सप्ताह है उसके अंदर आपके एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग होगी यहाँ पर, और लास्ट डेट आपकी पूरे उस नोटिस के अंदर दिया गया है कि आपके आरएमएल के पूरे एक मंथ आपके जो नर्सिंग ऑफिसर के जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके चलने वाले हैं, ठीक है। यानी कि अगर लास्ट में आपकी स्टार्टिंग होती है 25 मार्च के आसपास तो एक मंथ आपकी 25 अप्रैल यानी कि लास्ट डेट आपकी 25 अप्रैल तक आपकी आरएमएल की रहेगी। उसके बाद में यूकेएमएसएसबी का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कल ही रिलीज हुआ है। इसका जो फुल नोटिफिकेशन है वो भी आपको मैं दिखा दूँगा। इसका जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है वो कल रिलीज हुआ है यूकेएमएसएसबी की, जिसकी टोटल पोस्ट 1455 आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएँगी। और इसकी जो लास्ट डेट है 4 अप्रैल इसकी एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट है। हाल ही में इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भरे जा रहे हैं, ठीक है। तो प्रेजेंट में यूके एमएसएसबी के आरएमएल के अभी स्टार्ट होंगे, NORCET 6 DSSB UPMS ये एप्लीकेशन फॉर्म अभी स्टार्ट है, तो जो कैंडिडेट नहीं भरे हैं वो जाके भर लें। उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं ईएसआईसी के बारे में, यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो ईएसआईसी की आपकी जो टोटल पोस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी उन्नीस सौ अड़तीस आपकी यहाँ पर पोस्ट है वो आपकी रहने वाली है। लास्ट डेट इसकी सत्ताईस मार्च है, ठीक है, यानी कि 27 मार्च इसकी लास्ट डेट है। हाल ही में एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है ईएसआईसी के, तो जो कैंडिडेट नहीं भरे वो जाके भर दें। उसके बाद बात करें जीएमसीएच के बारे में, तो जीएमसीएच की आपकी 400 आपकी क्या रहने वाली है, टोटल आपकी पोस्ट रहेंगी नर्सिंग ऑफिसर की। इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है अभी इसकी इंफॉर्मेशन नहीं है, वेरी सून यानी कि बहुत ही जल्द आपको इसके एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में जो अपडेट है वो आपको मैं प्रोवाइड करवा दूँगा। जैसे ही यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज होता है जीएमसीएच के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में तो आपको प्रोवाइड करवा दूँगा। शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको रिलीज कर दिया गया है, वीडियो मैंने डाल दिया है तो जाके देख सकते हैं। उसके बाद में एसजीपीजीआई की अगर मैं डिस्कस करूँ तो एसजीपीजीआई के अंदर 1426 आपकी जो पोस्ट है वो आपकी रहने वाली है। अभी इसके एप्लीकेशन फॉर्म की अभी कोई भी यहाँ पर अपडेट नहीं है कि जो एसजीपीजीआई के एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब तक स्टार्ट होंगे, तो इसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपके बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाले हैं, यानी कि वेरी सून आपको यहाँ पर अपडेट प्रोवाइड करवा दूँगा मैं एसजीपीजीआई के बारे में, ठीक है। उसके बाद में दो यहाँ पर जो सीएचओ की वैकेंसी है उसके बारे में यहाँ पर चर्चा कर लेंगे, ठीक है। एक है बिहार सीएचओ और दूसरी है यूपी सीएचओ, ठीक है। बिहार सीएचओ की पैंतालीस सौ पोस्ट है, लेकिन कल ही इसका नोटिफिकेशन आया है। बिहार सीएचओ की जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको रद्द कर दिया गया है, यानी कि भर्ती को अभी यहाँ पर रद्द नहीं किया, किसी भी कारणवश उसको रोक दिया गया है, ठीक है। उसके रोकने का कारण भी आपको मैं बता दूँगा कि ये जो बिहार सीएचओ की जो वैकेंसी है वो क्यों रुकी है। इसका जो मुख्य कारण अभी तक बताया जा रहा है और न्यूज में भी आया है कि जनरल की पोस्ट नहीं होने के कारण, ठीक है, यानी कि जनरल की पोस्ट जीरो होने के कारण इस भर्ती पर क्या किया है, अपरिहार्य कारणों की वजह से अभी तक रोक लगा दी गई है, ठीक है। तो ये इस चीज के बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे कि बिहार सीएचओ की भर्ती दोबारा से आएगी या फिर नहीं आएगी, इस चीज के बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर कंप्लीटली अपडेट आप सभी को देने वाला हूँ। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट काफी कैंडिडेट वेट कर रहे हैं कि यूपी सीएचओ की जो वैकेंसी है इसके बारे में आपको बताना जरूरी है कि यूपी सीएचओ की वैकेंसी का क्या सीन चल रहा है, आप सभी को पता है। एप्लीकेशन फॉर्म भरे जा चुके हैं अच्छे से, ठीक है। तो ये पचपन सौ बयासी आपकी यहाँ पर जो पोस्ट है यूपीसीएचओ की रही थी, लेकिन उसके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अभी नहीं हुए हैं और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कब तक होंगे इस चीज़ के बारे में मैंने आपको पहले भी अपडेट दी थी और अभी अभी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और लेट होंगे यूपीसीएचओ के, ठीक है। तो इससे रिलेटेड भी काफी कैंडिडेट मेरे पास ये कमेंट कर रहे थे कि क्या भर्ती रद्द होगी, क्या यूपीसीएचओ की भर्ती भी बिहार सीएचओ की तरह रद्द होने वाली है। तो इस चीज़ के बारे में भी आपको मैं अपडेट बिल्कुल दूंगा कि यूपीसीएचओ की भर्ती रद्द होगी या नहीं होगी, इस चीज़ के बारे में नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे। जो डिटेल में यहाँ पर चर्चा है वो आप सभी के साथ करने वाला हूं कि यूपीसीएचओ की भर्ती रद्द होगी या नहीं होगी। तो ये आपकी जो भर्ती है ये हो रही है टोटल। आप अगर मैं बात करूं कि नर्सिंग की टोटल भर्ती 2024 के अंदर इक्कीस हजार पांच सौ चौहत्तर यहाँ पर जो भर्तियां हैं वो निकाली गई है, ठीक है, जिसमें से दो भर्तियों को छोड़कर मात्र दो जो सीएचओ की भर्ती है, इन भर्तियों को छोड़कर सभी भर्तियां यहाँ पर परमानेंट होने वाली है। तो ये शेड्यूल था, बिल्कुल डिटेल वाइज मैंने आपको बता दिया है कि कौन सी भर्ती का लास्ट डेट कब है और एप्लीकेशन फॉर्म कब से भरे जा रहे हैं। तो इस वीडियो को सभी इतना शेयर कर दें कि सभी को पता चल सके। इसके अंदर 2024 की कंप्लीट भर्तियों का विवरण है वो आपको मैंने प्रोवाइड करवा दिया है, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी और इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। जो मेरे प्यारे साथी नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर इस वीडियो को जरूर से शेयर कर दें, ठीक है। तो आप सभी के लिए सिर्फ एक ही काम है कि आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो thank you so much. अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को बिल्कुल आप सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन करें।